पाहुवली का जो महल था महजमती महल उसी को पंडाल के रूप में दिखाया जाए इस पार खर्च जो हम लोग का है लगबद 13 से 14 लग सरकार बदलने के बाद आप RJD और ZU दोनों साथ में आएंगे अपने ही एरिया में घुमें और सोसल डिस्टेंस अभी बना के राखे बाहुबली मूवी आपने देखी होगी उसमें आपने माहिशमती का महल भी देखा होगा वही महल दुर्गा पूजा में इस बार यानि दशहरे के मौके पर राजधानी पतना के खाशपूरा इलाके में दीखने वाली है देखिए यह तस्वीरे हम आपको दिखाएंगे पतना के खाशपूरा से और तस्वीरों में जो महल आप देख पा रहे होंगे जो पंडाल आप देख पा रहे होंगे यह बाहुबली मूवी की ही तर्ज पर जो माहिशमती का महल है वो बनाया गया है कालाकारों के द्वारा इस महल को तमाम सुंदर प्रयास से बनाया गया है हमारे साथ इस पूजा समीती के सदस है जो खाशपूला बेरी रोड में शिव मंदिर के पास स्थित है हम उनसे भी बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर यह जो थीम है उसे बनाने की सोच कहां से आ देखे पहले तो दो साल कोविट के वज़े से कुछ हुआ नि छोटा मलब पूजा हुआ लेकिन छोटे स्थर इस बार हुआ कि भाव तरीके से करना है तो फिर हम लोगों ने बहुत तरह के लोगों जितने भी मेंबर है सबसे तस्वीरे मंगाई तो हुआ कि भावता देख थाया जाए इस बार इतनी की लागत से पंडाल बन और कहां से कारीगर यह जामतारा के बिहार के कारीगर है रामार नाम है और यह पूरा इस बार खर्च जो हम लोग का है लगबर 13-14 लाक जामतारा जार्खंट के हैं तोटल खर्च दोटल के बाद आयोजन जो यह वो धू तबी तो जो हमारा बजट इससे आधा होता हम लोग ने यह बजट बढ़ाया है सब आपस के कॉंट्रिबूशन से दो साल बाद आप लोग ने बजट ही बढ़ा दिया अब क्या करें दो साल तो रुका होता ना तो अब तो जो उत्साह था था जो हम लोग दो दुरगा पूसे के देखाया जा इसलिए बनाने वाले कलाकार जारकन के रामान मुर्ती जो है मुर्ती में कुछ खासियत या जो मुर्ती कलाकार है वह वह बिहार कहीं है पटना कि यह ब्रिज भूशन नाम है उनका तो इस पार कितना आप लोगों में उत्साह देखने को मिलेगा बह प्लस प्रसाशन एंसी सी के कैड़ेट उसाब रहते हैं लगे पूरे उसमें आज नहीं को आते हैं हर साल आते हैं कौन आएंगे तो नहीं सरकार बन गई तो नहीं सरकार में दशहरे में बाहुबली पंडाल में तेजस्वी यादव और निदीश कुमर दोनों आएंगे दोनों ही आते हैं हम लोगों का यहां की जो हाइट है इसका शिखर आपको यहां से नदर नहीं होगा आएगा अगर इस पंडाल को पूरा एक फ्रेम में लेना फोटो तो आपको बहुत सारा अज़स्ट्मेंट करना पड़ेगा या तो हाई जूम कैमरा होता भी आप यह सी इसके यह जो कितन कि खाचपुड़ा इलाके से लोग भी हैं कितना खुश है कि इस बार दो साल के बाद फिर से रोनक देखने के लिए बहुत अच्छा लग रहा है यह दो साल तो लोगा इसे ही रहा भटाकते रहा लेकिन इसवार का महाल देख करके लग रहा है कि अच्छे ढंग से दसाहरा लोग मनाएगा पंडाल मनाएं पंडाल देख करके यही तो बबाद देख करके लग रहा है आज की से बनेगा अभी तो लोग पूरा नहीं आया है लेकिन अंदर से दिखाई पर आए कि आपकी पंडाल बन रहा है उनसे भी बात करेंगे कैसा लग रहा है दो साल के बाद फिर से रॉनक पटना में दिख रही है बहुत अच्छा लग रहा है देखने में अभी इसके लिए कि दो साल तक तो परोना इसके वज़र से इतना जाने की पूरी तैयारिया नही है क्योंकि कोवीड अभी 100% खतम नहीं हुए इसके लिए और भी लोगों से कहना चाहते हैं कि अपने ही एरिया में गूमें और सोसल डिस्टेंस अभी बना के रखें और क्राउड एरिया में मास्क का कंटिन्यू यूज़ करें भाईया है जो बहुत देर से उपर देख रह हैं हम Luck पटने के रहने वाले हैं पटने में रहेंगे अच्छा पंडाल कहा होता हुए हुफ होता है कि सबसे बनिया का रहता है इस बनिया और कहीं तो इन्होंनों भी कह दिया है कि सरकार बी बदल गई और महांकर बंदन की सरकार है और देखिए खाजपूरा इलाके से आपको दिखा रहे थे कि बाहु बली महाश्मतिच की जो महल थी वो इस बार उसके थीम पर पत्ना में भी देखने को मिल रही है हाला कि पत्ना के तमाम चौक चौड़ाहों पर अलग अलग खीमों पर पंडाल इस बार बन रहा है और उसी बीच अपने आपको दिखाया पत्ना के खाजपूरा से लाको रुपई की लागत इस बंडाल को बनाया जा रहा है और जहां नितीश कुमार और तेजस्वी यादब पहुचने की बात लोग कह रहे है बहराल इस खबर में बस इतना ही सही होगी प्रकाश कुमार के साथ रोहित वर्मा लाइफ स्टीज पटना